भारत और उस्टेलिया के बीच दूसरा वंडे मैच नागपूर में खेला जा रहा है। आपको बता दे कि उस्टेलिया ने टोस जीत कर पहले गेन वाजी करने का फैसला किया। और भारत की तरफ से शुरुवात करने के लिए मैदान में उत्रे रहिच शर्मा और शिखर धवन इन दोनों की लाडियों से काफी उम्मीदे थी त्योंकि बिछले मैच में शिखर धवन कुछ खास नहीं कर पाये थी। और उने थर्ड मैन पर शॉट मारना चाहा तो अपना कैच आडम जंपा को थमा बैठे। तो ऐसे में देखना होगा कि भारते टीम दूसरे बंडे मैच में उस्टेलिया के सामने कितना बड़ा स्कोर खड़ा करती है। फिल्हाल इस कमर में इतना ही इस कमर को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल हैड्लाइन स्पोर्ट्स को भी अभी सब्सक्राइब करें। और ले जो अभी सब्सक्राइब करें। और ले इस लाइक करें।